नमस्कार and welcome to Mitra Gyan. आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे क्लास सिक्स की हिस्ट्री के बारे में। देखिए, जो क्लास सिक्स की जो हिस्ट्री है ना, वो पूरी की पूरी बनाई गई है एंशिएंट इंडिया के ऊपर। ठीक है, एंशिएंट इंडिया के ऊपर, यानी जो हमारा प्राचीन भारत है उसके इतिहास के बारे में हमें बताया गया है क्लास सिक्स की बुक में। इसका जो पहला चैप्टर है उसका नाम है प्रारंभिक कथन, क्या, कब, कहाँ और कैसे। सबसे पहले हम बात करते हैं हिस्ट्री की। हिस्ट्री हिस्ट्री को हम हिंदी में बोलते हैं इतिहास या फिर हमारा अतीत। इसको हम तीन भागों में बांट सकते हैं। सबसे पहले नंबर पे आता है एंशिएंट, सेकंड नंबर पे आता है मिडिएवल, थर्ड नंबर पे आता है मॉडर्न। ठीक है, अब जो ये तीन पार्ट हैं, सबसे पहला क्या था? एंशिएंट, इसको हम क्या बोलते हैं? प्राचीन। मिडिएवल का मतलब क्या होता है? मध्य, मध्यकाल या फिर मध्य। और मॉडर्न मतलब क्या होता है? आधुनिक, आधुनिक इतिहास। ठीक है, तो ये जो छठी क्लास की जो बुक है वो हमारी एंशिएंट के ऊपर है, यानी इतिहास, जो प्राचीन इतिहास है उसके बारे में हमें बताया गया है। ये पहला चैप्टर है, तो इसमें काफ़ी बेसिक बेसिक जो चीज़ें हैं वो आपको इसमें बताई गई हैं। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। देखिए, ये है रसीदा। ठीक है, इनका एक सवाल है, वो सवाल क्या है वो देखते हैं। देखिए, रसीदा अखबार पढ़ रही थी, ठीक है, और अचानक से उन्होंने एक सुर्खी पर नज़र गई उनकी। उन्होंने देखा कि वहाँ पे लिखा हुआ था सौ साल पहले। क्या लिखा हुआ था? सौ साल पहले। तब ये सोचने लगी कि सौ साल पहले क्या हुआ था, कैसे हुआ था, कब हुआ था, इस बारे में हमें जानकारी कैसे मिलती है। अब जो इनका जो सवाल है ना, उसी सवाल के ऊपर इस पूरे चैप्टर को बनाया गया है कि हमें इतिहास के बारे में या फिर हमारे जो बीता हुआ कल है उसके बारे में जानकारी कैसे मिलती है। ठीक है, इसको कई सारे खंडों में बांटा गया है। जैसे कि पहला खंड जो ये है, यहाँ पर लिखा हुआ है कैसे पता लगाएं। ठीक है, ये पहला खंड है, पहला टॉपिक ये है कैसे पता लगाएं। देखिए, अगर कल कुछ होगा, कल कुछ हुआ था मान लेते हैं, ठीक है, तो उसके बारे में आपको पता कैसे चलेगा? या तो आपको रेडियो के द्वारा उसके बारे में पता चल जाएगा, या तो आप टीवी देख लेंगे, या फिर आप अखबार पढ़ लेंगे। पिछले साल क्या हुआ था इसके बारे में जानकारी के लिए आप किसी ऐसे व्यक्ति से पूछ सकते हैं जो उस समय वहाँ पे मौजूद हो। लेकिन कई सौ साल पहले, कई हज़ारों साल पहले क्या हुआ था इसके बारे में हमें जानकारी कैसे मिलेगी, यही हमारा एक टॉपिक है जिस चीज़ के ऊपर आज हम इस चैप्टर के अंदर पढ़ने वाले हैं। ठीक है, जो सेकंड टॉपिक है वो कहता है अतीत के बारे में हम क्या जान सकते हैं। देखिए, अतीत के बारे में हम बहुत कुछ जान सकते हैं, जैसे लोग क्या खाते थे, कैसे कपड़े पहनते थे, किस तरह के घरों में रहते थे। ठीक है, जो आ, जो आखेटक होते हैं जिन्हें हम शिकारी कहते हैं। आखेटक मतलब क्या होता है? जो शिकार करते हैं, ठीक है, जानवरों का। पशुपालक, कृषक, शासक, व्यापारी, पुरोहित, शिल्पकार, कलाकार, संगीतकार या फिर वैज्ञानिकों के जीवन के बारे में भी हमें अच्छी खासी जानकारी है। ठीक है, या फिर हम उस, उनके बारे में अच्छी खासी जानकारी हासिल कर सकते हैं। उसके बाद उस समय के जो बच्चे थे वे कौन सा खेल खेलते थे, कौन सी कहानियाँ सुनते थे, कौन सा नाटक देखा करते थे और कौन से गीत गाते थे, इन सब चीज़ों के बारे में हम जानकारी इकट्ठा कर सकते हैं। ठीक है, तो अतीत में हम इन सारी चीज़ों के बारे में जान सकते हैं। थर्ड टॉपिक है लोग कहाँ रहते थे। आपके मन में आ रहा होगा कि प्राचीन समय में लोग कहाँ पे रहते थे। देखिए, प्राचीन समय में मेनली अगर आप देखोगे तो लोग आपको नदियों के किनारे देखने को मिलते हैं, जहाँ पर उनको पानी मिल जाता है, आसपास में जो पेड़ पौधे होते हैं वहाँ से कुछ फल या फिर कुछ ऐसे उत्पाद मिल जाते हैं जिनको वो खा सकते हैं। और जहाँ पर पेड़ पौधे होंगे वहाँ पर जानवरों को आना तो लाजमी है, तो वहाँ पर पेड़ जानवर भी होंगे जिनको, जिनका शिकार करके वो अपना पेट भर सकते हैं। यहाँ पर लिखा हुआ है मानचित्र एक को देखो, जो आपको पेज नंबर दो यानी पृष्ठ नंबर दो में देखने को मिलेगा। वहाँ पर आपको नर्मदा नदी के बारे में पता लगाना है। ठीक है, तो चलिए नर्मदा नदी को ढूंढते हैं। ये है हमारा मानचित्र, यहाँ पर आपको नर्मदा नदी को देखना है। देखिए, ये है नर्मदा नदी, दिख गई, ये यहाँ से निकलती है और ऐसे जाते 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 गुजरात में यहाँ पर ये पानी के अंदर अरब सागर में गिर जाती है। ये है नर्मदा नदी। इस नदी के बारे में ऊपर कहा गया है, तो, तो देखते हैं कि ऊपर इन्होंने क्या बोला है। देखिए, कई लाख वर्ष पहले से, यानी लाखों वर्ष पहले से इस नदी के तट पर लोग रहते थे। यहाँ के जो लोग थे ना, जो आरंभिक लोग थे, वो एक कुशल संग्राहक थे। कुशल संग्राहक का मतलब क्या होता है? संग्राहक का मतलब ये होता है इकट्ठा करने वाले। अब ये इकट्ठा क्या करते थे? ये इकट्ठा करते थे जड़ें, फल और जंगल के अन्य उत्पाद जिनको ये खा सकते थे। ठीक है, अब जो ये संग्राहक थे ना, इनको जंगलों के बारे में विशाल जानकारी थी, यानी कि संपदा उनको कहाँ मिलेगी, कहाँ पे क्या मिलेगा, कहाँ पे क्या नहीं मिलेगा, इसके बारे में उन्हें बहुत अच्छी जानकारी थी, क्योंकि वो जंगल के अंदर ही रहते थे। ठीक है, संग्राहक का मतलब आपने समझ लिया कि जो खाने पीने की चीज़ों को इकट्ठा करते हैं, जैसे कि जड़ों को इकट्ठा करना, फलों को इकट्ठा करना और जंगल के और भी कुछ उत्पाद होते हैं जिनको खाया जा सकता है, उनको इकट्ठा करना। और ये जो जानवर थे वहाँ के जो जानवर थे ना उनका आखेट भी करते थे। आखेट का मतलब होता है शिकार करना, यानी ये जो प्रारंभिक लोग थे ये शिकार भी करते थे जानवरों का, तो संग्राहक भी थे और शिकारी भी थे। ठीक है, तो ये आपने जान लिया। अब यहाँ पे लिखा हुआ है उत्तर पश्चिम में सुलेमान और किरथल पहाड़ियों का पता लगाएं। तो चलिए आते हैं, अब उत्तर पश्चिम कहाँ पर है? तो देखिए उत्तर तो यहाँ पर है, पश्चिम आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। उत्तर पश्चिम बोला है तो इन दोनों के बीच की बात हो रही है, आपको यहाँ पर देखना पड़ेगा। तो यहाँ पर आपने देखा ये है सुलेमान और ये है किरथल पहाड़ियाँ। अब इनके आसपास जो एरिया है ना उसकी बात हो रही है। तो क्या लिखा हुआ है, जो सुलेमान और किरथल पहाड़ियाँ हैं उसके बारे में बात हो रही है। इसी क्षेत्र में कुछ ऐसे स्थान हैं जहां लगभग 8000 वर्ष पूर्व, 8000 बीसी की बात हो रही है, बिफोर क्राइस्ट, ठीक है, 8000 ईसा पूर्व की बात हो रही है। यहाँ के जो स्त्री और पुरुष थे उन्होंने सबसे पहले गेहूं और जौ जैसी फसलों का उपजाना आरंभ किया या फिर उगाना आरंभ किया। कहाँ पर? इस जगह पे। सबसे पहले गेहूं और जौ को यहाँ पर ही उगाया गया था, सुलेमान और किरथल पहाड़ियों के आसपास। ठीक है, ये लोग गांव में रहते थे, तो ये आपको ध्यान रखना है। यहाँ के जो लोग थे वो किसी भी जो वो होते हैं ना साम्राज्य होता है उसका हिस्सा नहीं थे, ये गांव में रहते थे। ठीक है, कोई सल्तनत नहीं थी। अब उत्तर पूर्व में गारो देखो, यहाँ पर देखने को मिल रहा होगा उत्तर पूर्व में गारो पहाड़ियाँ, यहाँ की बात हो रही है। और मध्य भारत में जो विंध्य पहाड़ियाँ हैं वहाँ का पता लगाने के लिए बात कर रहे हैं। तो मध्य भारत में जो विंध्य पहाड़ियाँ हैं यहाँ पर, ठीक है, यहाँ पर भी कृषि होती थी। ठीक है, गारो पहाड़ियों में और विंध्य पहाड़ियों में भी कृषि होती थी, यहाँ पर भी कृषि का विकास हुआ था। लेकिन जहाँ पर सबसे पहले चावल उपजाया गया वो स्थान विंध्य से उत्तर में था। अब जो विंध्य पर्वत है इसके उत्तर में आप जाएंगे तो आपको ये जो एरिया दिख रहा है यहाँ पर सबसे पहले चावलों को उगाया गया था। अब ये जो एरिया है आज के उत्तर प्रदेश में पड़ता है, तो हम कह सकते हैं कि आज का जो उत्तर प्रदेश है वहाँ पर सबसे पहले चावल को उगाया गया था। अब यहाँ पे कहा गया है मानचित्र पर सिंधु नदी तथा इसकी सहायक नदियों का पता लगाएं। तो चलिए सिंधु नदी देखते हैं कहाँ पर है। देखिए ये है सिंधु नदी और इसकी सहायक नदी यहाँ पर है झेलम, चेनाब, रावी, व्यास और सतलुज। अब आपके मन में आ रहा होगा कि सहायक नदियाँ क्या होती हैं। देखिए सिंपल सा लिखा हुआ है यहाँ पर कि सहायक नदियाँ उन्हें कहते हैं जो एक बड़ी नदी में मिल जाती हैं। मान लेते हैं कि ये एक बड़ी नदी है और छोटी सी नदी यहाँ से निकल के इसे मिल जाएगी, तो हम बोलेंगे कि जो नदी है ये इस बड़ी नदी की सहायक नदी है। ठीक है, अब जो ये सिंधु नदी है और जो सहायक नदियाँ हैं लगभग 4700 वर्ष पूर्व इन्हीं नदियों के किनारे कुछ आरंभिक नगर फले फूले। अब यहाँ पे बात किसकी हो रही है? नगर की। अभी जो हमने आपको बताया था किरथल के आसपास वहाँ पे गांव थे, अब ये नगर आ गए हैं। ठीक है, सबसे पहले नगर हमें कहाँ देखने को मिलते हैं? इन्हीं सिंधु और इनकी सहायक नदियों के पास में 4700 ईसा पूर्व के आसपास। अब ये जो नगर है ये कौन से नगर हैं? यहाँ का जो एरिया है ना, ये चीज़ यहाँ पर हमें क्या देखने को मिला? हमें नगर देखने को मिला सबसे पहले। 4700 बीसी की बात हो रही है। ठीक है, अब ये कौन से नगर थे? ये थे हड़प्पा सभ्यता। हड़प्पा सभ्यता, इसके बारे में हम आने वाले और जो चैप्टर होंगे वहाँ पे पढ़ेंगे। ठीक है, हड़प्पा सभ्यता की बात की जा रही है यहाँ पे। ठीक है, आगे चलते हैं। जो गंगा नदी है और जो इसकी सहायक नदियाँ हैं उनके किनारे अतः समुद्र तटवर्ती इलाकों में नगरों का जो विकास है वो 2500 वर्ष पूर्व हुआ। 2500 वर्ष पूर्व हुआ, ये आपको ध्यान रखना है। आगे लिखा हुआ है गंगा अतः इसकी सहायक नदी सोन का पता लगाओ। सोन नदी कहाँ पर है? गंगा नदी हमको यहाँ पर देखने को मिल गई, इसकी सहायक नदी सोन यहाँ पर है। देखिए ये है सोन नदी। ठीक है, ये क्या है? ये है सोन नदी। अब इसकी बात हो रही है। ठीक है, अब जो सोन नदी है ना, ये बिहार में आपको देखने को मिलेगी। ठीक है, तो चलिए देखते हैं कि सोन नदी के बारे में क्या कहा गया है। गंगा के दक्षिण में इन नदियों के आसपास का क्षेत्र प्राचीन काल में मगध के नाम से जाना जाता था। किसके नाम से? मगध के नाम से। जैसे कि ये गंगा नदी है, इसके दक्षिण में जो एरिया था ना, उसको हम क्या बोलते थे? मगध बोलते थे। अब जो मगध है ये आपको इस समय कहाँ पर देखने को मिलेगा? ये आपको देखने को मिलेगा बिहार के अंदर। ठीक है, आपने सुना होगा ना मगध नरेश, तो वो उन्हीं की बात हो रही है। देखिए इनके जो शासक थे बहुत ही शक्तिशाली थे, उन्होंने एक विशाल राज्य स्थापित किया था। देश के अन्य हिस्सों में भी ऐसे राज्यों की स्थापना की गई थी। जो मगध है इस तरह के और भी राज्य आपको देखने को मिलते हैं। अगर हम बात करते हैं कि क्या उस समय के लोग यात्रा करते थे, तो इसका जवाब है बिल्कुल हाँ, उस समय के लोग भी यात्राएं करते थे। देखिए उस समय की जो यात्राएं थी काफ़ी कठिन थी, क्योंकि उस समय हमारे पास ना ही कोई कार थी, ना ही कोई गाड़ी थी, ना ही हमारे पास कोई जहाज़ था, ना ही कोई हमारे पास रेलवे थी। उस समय हमें पर्वतों को पार पार करना है, पहाड़ियों को पार करना है, रेगिस्तान से होते हुए जाना है, नदियों को पार करना है, समुद्रों के कारण काफ़ी सारी जोखिमों को पार करते हुए हमने यात्राएं करना छोड़ा नहीं, हमने यात्राएं करना स्टार्ट रखा। ठीक है, अब आपके मन में आ रहा होगा कि उस समय के लोग यात्राएं क्यों करते थे। उस समय के लोगों के पास काफ़ी सारे रीजन्स थे यात्रा करने के। ठीक है, तो उन जो रीजन्स थे उनके बारे में देखते हैं।
देखिए यहाँ पे लिखा है, कभी लोग काम की तलाश में तो कभी प्राकृतिक आपदाओं के कारण एक स्थान से दूसरे स्थान जाया करते थे। यानी कि किसी को काम चाहिए तो वो दूसरी जगह पे जाएगा, या फिर मान लेते हैं कोई प्राकृतिक आपदा आ गई, कहीं पर बाढ़ आ गया, कहीं पर भूस्खलन हो गया, उसकी वजह से जहाँ पे वो रह रहे थे वो जो स्थल है वो ख़राब हो गया, वहाँ पे रहने लायक रहा नहीं, तो वो दूसरी जगह पे जाएंगे। कभी कभी सेनाएं दूसरे क्षेत्र में विजय हासिल करने के लिए जाती थी, तो ये भी एक यात्रा हो गई कि हमें जाना है दूसरे क्षेत्रों को जीतने के लिए, तो यात्रा करनी पड़ेगी। इसके अतिरिक्त जो व्यापारी थे कभी काफिले में तो कभी जहाज़ों में अपने साथ मूल्यवान वस्तुएं लेकर एक स्थान से दूसरे स्थान जाते रहते थे। ठीक है, यानी व्यापार करने के लिए भी एक दूसरे से दूसरी जगह पे जाया करते थे। जो धार्मिक गुरु थे लोगों को शिक्षा और सलाह देते हुए एक गांव से दूसरे गांव तक अतः एक कस्बे से दूसरे कस्बे तक जाया करते थे। जैसे हमारे गौतम बुद्ध, वो भी क्या करते थे, कभी भी एक जगह पे ज़्यादा समय तक स्टे या फिर रुकते नहीं थे। ठीक है, कुछ लोग नए और रोचक स्थानों की खोजने की चाह में उत्सुकतावश की यात्रा किया करते थे। कुछ लोग ऐसे भी थे जिनको नई नई चीज़ें देखने के शौक थे, वो भी यात्राएं करते थे। ठीक है, इन सभी यात्राओं से लोगों को एक दूसरे के विचारों को जानने का अवसर मिला। कई सारे लोगों को नई नई चीज़ें जानने का मौका मिला। ठीक है, कल्चर को जानने का मौका मिला, नई नई चीज़ें सीखने का मौका मिला, जिसमें जो हमारी सांस्कृतिक परंपराएं हैं ना, उसमें हमें समृद्धि यानी ग्रोथ देखने को मिलती है। जब आसपास से लोग आएंगे, वहाँ के कल्चर लेके आएंगे, हमारे कल्चर में उन चीज़ों को देंगे, तो उससे क्या होगा, हमारा जो कल्चर है उसके अंदर ग्रोथ हमें देखने को मिलेगी। जैसे कई सौ वर्षों से लोग जो हैं पत्थर को तराशने, संगीत रचने और यहाँ तक कि भोजन बनाने के लिए नए तरीकों के बारे में एक दूसरे के विचारों को अपनाते रहते थे। ठीक है, ये आजकल की हम बात कर रहे हैं। अब हम बात करेंगे नए टॉपिक के बारे में जिसका नाम है देश के नाम। हमारा जो देश का नाम है जिसको हम इंडिया या फिर भारत कहते हैं, ये नाम कैसे पड़ा? देखिए जो इंडिया शब्द है ना, वो निकला है इंडस से। कहाँ से निकला है? इंडस से। और इंडस का संस्कृत में क्या होता है? वो होता है सिंधु। ठीक है, जो इंडिया है वो इंडस से निकला है, जिसे संस्कृत में सिंधु कहा जाता है। आपने अपने एटलस में, एटलस एक बुक होती है जिसके अंदर कई सारे मैप होते हैं पूरे वर्ल्ड के, इसमें इंडिया भी होगा, वर्ल्ड के और सारे देश भी होंगे। वहाँ पर ईरान को देखिए और यूनान को देखिए। ठीक है, ईरान और यूनान। अब तो यहाँ के लोग हैं लगभग 2500 वर्ष पूर्व उत्तर पश्चिम की ओर आने वाले ईरानियों और यूनानियों ने सिंधु को, देखिए हुआ क्या था कि जो जो ईरान है और जो यूनान है, वहाँ के जो लोग हैं ना, 2500 वर्ष पूर्व भारत की तरफ आते हैं और जो हमारा उत्तर पश्चिम वाला एरिया है ना, सिंधु वाला जो एरिया है, वहाँ पर आते हैं और क्या करते हैं, जो सिंधु नदी है उसको वो हिदोस और इंडोस कहते हैं। ठीक है, अब जो इसके पूर्व में, यानी इसके ये मान लेते हैं नदी है, तो इसके पूर्व में जो भी स्थान होगा ना, उसको उन्होंने क्या बोल दिया? उसको उन्होंने बोल दिया इंडिया। उसको क्या बोल दिया? इंडिया बोल दिया। भरत नाम का प्रयोग उत्तर पश्चिम में रहने वाले लोगों के एक समूह के लिए किया जाता था। बहुत पहले की बात हम कर रहे हैं। जो उत्तर पश्चिम में जो एरिया है वहाँ पे जो लोग रहते थे उनको हम भरत कहते थे, और बाद में पूरे देश को हम भारत कहने लगे। ठीक है, बाद में पूरे देश को हम भारत कहने लगे। इस तरह से हमारे इंडिया और भारत का विकास हुआ। किसने किया? बाहर के लोगों ने किया। ठीक है, जो हमारा नया टॉपिक है वो है अतीत के बारे में कैसे जानें। अतीत के बारे में कैसे जानें, कई सारी जानकारियां हैं जो हमें अतीत के बारे में बताती हैं, उसी के बारे में यहाँ पे बताया गया है। देखिए, अतीत की जानकारी हम कई तरह से प्राप्त कर सकते हैं। इनमें से एक तरीका अतीत की लिखी गई पुस्तकों पुस्तकों को ढूंढना और पढ़ना है। ठीक है, अब ये जो पुस्तकें हैं ना, हाथ से लिखी होने के कारण पांडुलिपि कही जाती थी। ठीक है, जो भी बुक हाथ से लिखी जाती थी उस समय उनको हम पांडुलिपि कहते थे। तो ये आपको ध्यान रखना है, पांडुलिपि किसे कहते हैं? जो हाथ से लिखी गई बुक होती थी और प्राचीन होती थी। अंग्रेजी में पांडुलिपि के लिए प्रयुक्त होने वाला जो मैन्युस्क्रिप्ट है ना, वो शब्द हमने कहाँ से लिया है? लैटिन शब्द के मेनू से लिया है, जिसका हाथ क्या होता, जिसका अर्थ क्या होता है? हाथ से निकला हुआ। ठीक है, ठीक है, अब हम बात करते हैं कि पांडुलिपि कैसे बनती है या फिर पांडुलिपि हम किस चीज़ पे लिखते थे। ये पांडुलिपियाँ प्रायः ताड़ पत्रों, जो ताड़ के पेड़ होते हैं उसके अंदर जो पत्र होते हैं ना, पत्ते होते हैं, अथवा हिमालय क्षेत्र में उगने वाले भुर्ज नामक पेड़ की छाल से विशेष तरीके से तैयार भोजपत्र पर लिखी जाती थी। तो आपने देख लिया, एक तो ताड़ का पौधा होता है, पेड़ होता है, उसका जो पत्ता होता है उस पर लिखते हैं, और जो हिमालय क्षेत्र में उगने वाले एक भुर्ज नामक पेड़ होता है उसके छाल के ऊपर विशेष तरीके से हम इसको लिखा करते थे, जैसे कि आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा होगा। ठीक है, ये क्या है? एक पांडुलिपि है जिसको हमने ऐसे ही एक भोजपत्र पे लिख रखा है। ठीक है, अब जो पांडुलिपि है, क्या हमारे पास सारे की सारी पांडुलिपि मौजूद है? नहीं। जो पांडुलिपि है वो हम लिखते थे किस पे? पेड़ के उगने वाले पत्तों पे। ठीक है, अब जो पेड़ के जो पत्ते हैं वो तो सड़ेंगे भी, गलेंगे भी, कीड़े खाएंगे भी, इससे क्या होगा? वो नष्ट हो जाएंगे। क्या हो जाएंगे? नष्ट हो जाएंगे। लेकिन फिर भी कई पांडुलिपियाँ आज भी उपलब्ध हैं, ये आपको ध्यान रखना है। सारे के सारी नष्ट नहीं हुई हैं, कुछ बची हुई हैं, कुछ नष्ट हो गई हैं। अब जो ये बची हुई हैं ये पांडुलिपि आपको कहाँ देखने को मिलेंगी? ये देखने को मिलेंगी या तो आपको मंदिरों में या फिर विहारों में। ठीक है, जो विहार होता है ना, वो जो गौतम बुद्ध थे उन्होंने विहारों की रचना की थी। ठीक है, वो भी एक तरह का मंदिर ही होता है।
और मंदिर की बात तो हमने कर ली। इन पुस्तकों में धार्मिक मान्यताओं व व्यवहारों, राजाओं के जीवन के बारे में, औषधियों अथवा विज्ञान आदि के सभी प्रकार के विषयों की चर्चा मिलती है। ठीक है, इनके अंदर क्या लिखा होता है ये हमने आपको बता दिया। यहाँ पर लिखा हुआ है धार्मिक मान्यताओं के बारे में, राजाओं के जीवन के बारे में, औषधि के बारे में, विज्ञान के बारे में। इनके अतिरिक्त हमारे यहाँ बहुत सारे आपको महाकाव्य देखने को मिल जाएंगे, कविताएं देखने को मिल जाएंगी और नाटक भी आपको इसके अंदर ही देखने को मिल जाएगा। देखिए, इनमें से कई तो हैं जो संस्कृत में लिखे हुए आपको देखने को मिलते हैं, जबकि अन्य आपको प्राकृत और तमिल में देखने को मिलते हैं। जो प्राकृत भाषा है ना, वो आम तौर पर जो आम लोग होते हैं ना, उनके द्वारा बोली जाती थी, ये आपको ध्यान रखना है। और जो संस्कृत भाषा थी वो एक राज्य भाषा हम बोल सकते हैं कि एक राज्य भाषा थी। ठीक है, क्योंकि वहाँ के जो पुजारी वगैरह थे, राजा वगैरह थे, वो संस्कृत का यूज़ करते थे और जो नॉर्मल लोग थे वो प्राकृत भाषा का उपयोग करते थे उस समय। हम जो है अभिलेखों का भी अध्ययन कर सकते हैं। अब आपके मन में आ रहा होगा कि अभिलेख क्या होता है। देखिए, ऐसे लेख पत्थर अथवा धातु जैसी अपेक्षाकृत कठोर सतहों पर उत्कीर्ण किए मिलते हैं। इसका मतलब आपको समझ में नहीं आया। मान लेते हैं कि एक पत्थर है, काफ़ी ठोस पत्थर है, और हमने घिस घिस कर घिस घिस कर इस पे कई सारी चीज़ें लिख दी हैं, तो इसी को हम बोलेंगे कि ये अभिलेख है। ठीक है, पत्थरों के ऊपर घिस घिस को लिखने को हम क्या बोलते हैं, अभिलेख बोलते हैं। तो ये देखिए, यहाँ पर फोटो है, यहाँ पर आपको अभिलेख देखने को मिल रहा है। ठीक है, ये एक अभिलेख की फोटो है जहाँ पे घिस घिस के चीज़ों को लिखा गया है। कभी-कभी शासक अथवा अन्य लोग अपने उपदेशों को इस तरह लिखा करते थे या फिर लिखवाया करते थे ताकि लोग उन्हें देख सकें, पढ़ सकें तथा उनका पालन कर सकें। ऐसा पत्थर पे लिखवा कर गांव के कोने पे इसको लगा दिया जाता था कि ताकि लोगों को इसकी जानकारी मिल सके कि राजा क्या कहना चाहते हैं या फिर नई न्यूज़ जो भी चीज़ें हैं यहाँ पर हम लोगों के द्वारा पहुँचा सकें। ठीक है, कुछ अन्य प्रकार के अभिलेख भी मिलते हैं जिनमें राजाओं तथा रानियों सहित अन्य स्त्री पुरुषों ने भी अपने कार्यों के विवरण लिखवाए थे। ठीक है, यह आपको देखने को यहाँ पे मिल जाता है। जो अभिलेख हैं वो आपने देख लिया कि कई सारे काम में आते हैं। या तो किसी ने, किसी राजा ने अपने बारे में लिखवा दिया, ठीक है, किसी स्त्री पुरुष ने अपने बारे में लिखवा दिया, या फिर राजा ने कोई उपदेश दिया तो उसके बारे में यहाँ पे लिखवा दिया। कई सारे ऐसे कारण यहाँ पर आप देख सकते हैं।
इसके अतिरिक्त अन्य कई वस्तुएं अतीत में बनी और प्रयोग में लाई जाती थी। ऐसी वस्तुओं का अध्ययन करने वाला व्यक्ति पुरातत्वविद कहलाता है। ठीक है, पुरातत्वविद कहलाता है। तो ये आपको ध्यान रखना है कि पुरातत्वविद क्या होता है। कई ऐसी वस्तुएं हैं, होती हैं जो हमें अतीत के बारे में बताती हैं, जिसका अध्ययन जो व्यक्ति करता है उसी को उसी को हम क्या बोलते हैं, पुरातत्वविद कहते हैं। अब जो पुरातत्वविद होता है, ठीक है, वो पत्थर और ईंट से बनी इमारतों के अवशेषों, चित्रों तथा मूर्तियों का अध्ययन करते हैं। जिस प्रकार से जो हमारा हड़प्पा सभ्यता है, जो हमारा हड़प्पा सभ्यता है उसके जो अवशेष मिले हैं, जिसका अध्ययन जिस आदमी ने किया है वो क्या है, एक पुरातत्वविद है। वे औजारों, हथियारों, बर्तनों, आभूषणों अतः सिक्कों की प्राप्ति के लिए छानबीन तथा खुदाई भी करते हैं। इनमें से कुछ वस्तुएं पत्थर, पक्की मिट्टी तथा कुछ धातुओं की बनी होती हो सकती हैं। ऐसे पत्थर कठोर अतः जल्दी नष्ट न होने वाले होते हैं, तो ये आपको ध्यान रखना है। जो पुरातत्वविद है ना, वो जानवरों, चिड़ियों अतः मछलियों की हड्डियां ढूंढते हैं। इससे उन्हें यह जानने में भी मदद मिलती है कि अतीत में लोग क्या खाते थे। ठीक है, अब जो वनस्पति होते हैं उनके जो अवशेष होते हैं, वनस्पतियों के अवशेष बहुत मुश्किल से बच पाते हैं क्योंकि वो गल जाते हैं, सड़ जाते हैं या फिर ख़राब हो जाते हैं। यदि अन्न के दाने अथवा लकड़ी के टुकड़े जल जाते हैं तो वे जले हुए रूप में बचे रहते हैं, जिसका अध्ययन करके हम अतीत के बारे में जानकारी इकट्ठा कर सकते हैं। ठीक है, पांडुलिपियों, अभिलेखों तथा पुरातत्व से ज्ञात जानकारियों के इतिहासकार प्रायः स्रोत शब्द का प्रयोग करते हैं। इतिहासकार उन्हें कहते हैं अतीत का अध्ययन करते हैं। ठीक है, अब यहाँ पर कुछ चीज़ें लिखी गई हैं, जैसे कि इतिहासकार क्या होता है। देखिए, जो इतिहासकार है ना, हम उन्हें कहते हैं जो अतीत का अध्ययन करते हैं। अब अतीत का अध्ययन एक इतिहासकार कैसे करेगा? स्रोतों से करेगा। और इतिहासकार के लिए स्रोत क्या है? या तो पांडुलिपि है, या तो अभिलेख है, या फिर जो हमें पुरातत्व मिले हैं वो है, यानी अवशेष जो मिले हैं वो है। तो इतिहासकार वो है जो अतीत का अध्ययन करता है, और इतिहासकार के लिए स्रोत वह है जो वो पांडुलिपि से, अभिलेखों से और पुरातत्व से ढूंढता है। ठीक है, अब स्रोत के प्राप्त होते ही अतीत के बारे में पढ़ना बहुत ही रोचक हो जाता है, ये तो आपको पता ही है, क्योंकि इन स्रोतों की सहायता से हम धीरे धीरे अतीत का दोबारा से निर्माण करते हैं, जिसको हम पुनर्निर्माण कहते हैं। अतः इतिहासकार तथा पुरातत्वविद उन जासूसी की तरह हैं, जासूसों की तरह हैं जो इन सभी स्रोतों का प्रयोग सुराग के रूप में कर अतीत को जानने का प्रयोग करते हैं। अब आपको ये देखना है, नया टॉपिक आ जाता है यहाँ पे कि अतीत एक है या अनेक है।
देखिए, अलग अलग समूह के लोगों के लिए इस अतीत के अलग अलग मायने हैं, ठीक है। एक ही समय पे मान लेते हैं कि हम 2600 बीसी की बात करते हैं। अगर 2600 बीसी में अगर नॉर्थ में यानी उत्तर में 2600 बीसी में अगर उत्तर में कुछ होता है, कोई अतीत हम बोलते हैं कि ये अतीत है, तो वही साउथ में आपको सेम देखने को नहीं मिलता है, ठीक है। तो ये आपको यहाँ पर ध्यान रखना होगा कि हमें सेम चीज़ें नहीं देखने को मिलती हैं। उस समय भी देश के अलग अलग हिस्सों में लोग अलग अलग व्यवहारों, रीति रिवाजों का पालन करते थे। नॉर्थ में कई तरीकों का रिवाज का पालन हो रहा है, साउथ में किसी और तरीके का पालन हो रहा है, ठीक है, नॉर्थ में और साउथ में, ईस्ट में अलग तरीके का और वेस्ट में अलग तरीके का। अगर नॉर्थ में किसी को दफनाने का तरीका है तो साउथ में इसका उल्टा भी हो सकता है, ईस्ट में इसका उल्टा हो सकता है, वेस्ट में और कुछ हो सकता है। इसका मतलब क्या हो गया कि जो हमारा अतीत है ना, वो एक नहीं है, अनेक है, समय के अनुसार भी। अगर हम एक ही समय की बात करते हैं तो कई जगह पे आपको कई तरह की मान्यताएं, कई तरह के रीति रिवाज देखने को मिलते हैं, ठीक है। अब तिथियों का मतलब क्या है, यहाँ पर आप सिंपल से मतलब समझिए कि जो ईसा मसीह है ना, उनका जन्म हम मानते हैं कि जीरो में हुआ था। अगर इससे पहले की बात है तो हम बोलेंगे ईसा पूर्व, ईसा पूर्व। अगर इसके बाद की बात है तो हम बोलेंगे ईसवी, ठीक है, जिसको हम बीसी और एडी बोलते हैं। ये आपको ध्यान रखना है। आज से 2000 साल पहले ईसा मसीह का जन्म हुआ था। जैसे कि हमने बोला कि 2600 बीसी में, 2600 बीसी में क्या हुआ था, हड़प्पा सभ्यता की स्थापना हुई थी। अगर हम ऐसा कहते हैं तो इसका मतलब क्या है कि जब ईसा मसीह का जन्म हुआ उससे 2600 पहले की बात हम कर रहे हैं, यानी अभी से कितना हो गया, 2000 तो अभी हो गया और 2600 उससे पहले हो गया, यानी 4600 साल पहले हड़प्पा सभ्यता की स्थापना हुई थी। हम ये बात कर रहे हैं आपको, ठीक है। तो यहाँ पर आपने तिथियों का मतलब समझ लिया। और आज के चैप्टर में सिर्फ इतना ही है। आज हमने पूरा का पूरा चैप्टर, जो पहला चैप्टर है, वो आपको समझा दिया बहुत ही अच्छे से। अगर आपको हमारा ये चैनल किसी भी अच्छी जानकारी आपको दे पाया है, ये वीडियो आपको कुछ लाभदायक लगी है, तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।